Hello everyone, welcome back to our channel. आज है होली, तो आप सभी को हैप्पी होली। आप इस होली के ऊपर ना जिस तरीके से आप कलर से खेल रहे हो वैसे आपकी लाइफ भी बहुत ही ज़्यादा कलरफुल हो जाए, ये विशेष मैं आपको देता हूँ और आपकी फैमिली को हैप्पी होली। ठीक है, तो अब यार देखो मैं आपको बताता हूँ, ये जो बोर्ड्स के एग्जाम होते हैं ना, ये होली के बीच में आते हैं। अब मैं था 2017 का बैच था मेरा। अब 2017 में भी जो होली थी ना, होली के दो दिन बाद में मेरा था मैथ्स का एग्जाम। अब आप सोच सकते हो कि होली खेलूं या फिर मैं मैथ्स पढ़ूं। अब मैथ्स के अंदर इतना सारा सिलेबस, अब होली खेल लूंगा तो यार एक दिन खराब हो जाएगा। तो इसीलिए ना 2017 के अंदर मैंने एक घंटे खेली होगी मैक्सिमम होली। फिर क्लास इलेवेंथ के अंदर मैं प्रिपरेशन कर रहा था तो उसके भी पेपर थे, इसलिए नहीं खेल पाया। ट्वेल्थ के अंदर भी पेपर थे, इसलिए नहीं खेल पाया। और मैं आपको बता रहा हूँ, एक तो होली और एक ये जो मेरा बर्थडे है ना, दोनों के दोनों यार एक ही टाइम आते हैं। दोनों टाइम पर मेरे पेपर चल रहे होते हैं। मेरे बर्थडे के टाइम पे भी पेपर चलते हैं और जब होली होती है उस टाइम पर तो पेपर चलते ही चलते हैं। तो यार होली एक ऐसा ही होता है कि यार तुम्हें ना कलर्स को देख करके देखो कि यार कलरफुल है भाई, बोर्ड्स ही तो हैं। अगर आप छः सात घंटे की आराम से स्टडी कर रहे हो तो ज़्यादा चिंता ना लो, और अगर होली अच्छे से खेल भी ली तो क्या ही फर्क पड़ जाएगा भाई, एक ही दिन तो है। तो अभी आपके पास में टाइम है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं भैया, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले हैं आईटी जो है ना आपका, आईटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट Topics. आप लोगों की डिमांड थी कि भैया मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दो, पेपर कैसा आएगा, पेपर का BLUEPRINT बता दो। तो भैया जितनी भी तुम्हारी डिमांड थी वो सब मैंने फुलफिल कर दी है। तो हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले देखो यार, ये जो पेपर है ना, ये cbse का ऑफिशियल पेपर है। मैंने एक वेबसाइट से डाउनलोड किया था, उस वेबसाइट का मैं आपको लिंक दे दूंगा 2022-23 के लिए। तो ऐसा ही पेपर आपका आएगा। तो मैक्सिमम मार्क्स आपके पास में 50 रहेंगे और टाइम आपके पास में दो घंटे का रहेगा और इसके दो पार्ट रहेंगे। एक तो आएगा यहाँ पर एम्प्लॉयबिलिटी स्किल जो कि 10 मार्क्स का रहेगा और पार्ट बी जो है वो आएगा सब्जेक्ट स्पेसिफिक स्किल जो कि 40 मार्क्स का रहेगा। अब इनमें अलग अलग यूनिट्स हैं, इनको आप देख लेना, लेकिन हमारे जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमारे पेपर के अंदर कितने क्वेश्चन आएंगे और कैसे क्वेश्चन आएंगे। तो देखो सबसे पहले जो हमारा सेक्शन ए है जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेंगे, उसके अंदर ना पांच क्वेश्चंस रहने वाले हैं और हर एक के आगे उसके मार्क्स लिखे हुए हैं। फिर इसके बाद में सेक्शन बी है जो कि हमारा सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे, उसके अंदर 26 मार्क्स का है। तो आपके पास में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी और सब्जेक्टिव भी क्वेश्चंस भी हैं। अब इसके बाद में इसके जो अलग अलग यूनिट्स है ना, cbse ने एक काम इस बार अच्छा किया है कि अलग अलग यूनिट्स का वेटेज बता दिया। अब देखो ये जो है ये आप सीधा लिखोगे ना कि cbse class 10 it 402, ये इसका सिलेबस लिखोगे तो आपको ये BLUEPRINT मिल जाएगा, ऑफिशियल ऑथेंटिक है। तो सबसे पहले जो एम्प्लॉयमेंट स्किल है ना, इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो कि आपको बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से पढ़ना है वो है आपके पास में एंटरप्रेन्योर स्किल्स। इसके अंदर एमसीक्यू इसी से आएंगे, चार नंबर के एमसीक्यू आएंगे और बाकी की ये दो यूनिट है सेल्फ मैनेजमेंट स्किल और आईटी स्किल से तीन तीन नंबर के क्वेश्चन आएंगे। लेकिन जो एंटरप्रेन्योर स्किल है ना, ये आपको अच्छे से पढ़ना है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है हमारा पार्ट बी जो कि सब्जेक्ट स्पेसिफिक स्किल्स रहती हैं। तो इनमें क्या क्या आएगा भैया, इनमें देखो आपके पास में जो सबसे ज्यादा वेटेज है वो एक ही है, वो है आपके पास में डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम।
12 मार्क्स का आएगा। इसकी एक सेपरेट वीडियो मैं आपको दे दूंगा जिसके अंदर कि हम लोग पूरा डेटाबेस मैनेजमेंट के क्वेश्चंस भी कर लेंगे, इसकी थ्योरी भी कर लेंगे, तो आप चिंता ना करो, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आपको वो मिल जाएगी एग्जाम से बहुत पहले, ठीक है। तो थोड़ा सब्र रखो, ठीक है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आपके पास में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है web application security, electronic spreadsheet और फिर इसके बाद में डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन। ये तो नॉर्मली इक्वली वेटेज है, लेकिन सबसे ज़्यादा वेटेज हमारे पास में डेटाबेस मैनेजमेंट का। अभी इसकी जो सबसे फर्स्ट यूनिट आती है जो कि है हमारे पास में डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन एडवांस्ड है। तो अब देखिए इसके अंदर आपको कुछ कुछ Topics है जिनको बहुत ही अच्छे से पढ़ना है, जिनसे कि ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। तो अब देखिए इसमें जो आपको ये दिख रहे हैं ना येलो मार्क किए हुए, तो ये आपको Topics नहीं पढ़नी प्रैक्टिकल एग्जाम के, तो प्रैक्टिकल एग्जाम आपको भूल जाना है, प्रैक्टिकल एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं आएंगे, इसमें आएंगे सिर्फ और सिर्फ थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन आएंगे। तो सबसे पहले जो हमारा टॉपिक आएगा इसके अंदर वो आएगा कि create and apply the styles in documents, के किस तरीके से आप क्रिएट करेंगे और किस तरीके से अप्लाई करेंगे। तो आपको इसके लिए याद रखना है ये वाला टॉपिक अच्छे से देखना कि load style from the template और अनदर डॉक्यूमेंट्स के अनदर डॉक्यूमेंट्स आप किस तरीके से उसको लोड करोगे और किस तरीके से दूसरे डॉक्यूमेंट में लगाओगे, क्योंकि देखो इससे रिलेटेड शॉर्टकट में आ सकता है क्वेश्चन के, मतलब वन मार्क में कमांड वगैरह आ जाएगी, तो ये आपको याद रखना है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है वो ये है कि insert and use the image in documents के किस तरीके से आप इंसर्ट करेंगे, जैसे कि कौन से कौन से ऑप्शन से इंसर्ट करने के लिए, कौन से कौन से ऑप्शन है उसको मॉडिफाई करने के लिए। बस ये दोनों देख लेना कि कौन से ऑप्शन से वो क्रिएट होगी और कौन से ऑप्शन से हम लोग उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि क्रिएट एंड यूज टेम्पलेट, कि आप किस तरीके से टेम्पलेट्स को क्रिएट करोगे और किस तरीके से उनको यूज करोगे। इसके अंदर आपको सबसे पहले याद रखना है कि setup the custom template at default, कि आप किस तरीके से जो कस्टम टेम्पलेट है उसको डिफॉल्ट सेट करेंगे। फिर उसके बाद में एडिटिंग अ टेम्पलेट किस तरीके से आप एडिट करेंगे, तो इसके लिए आपको स्टेप वाइज हर एक चीज याद होनी चाहिए। और फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि create and customize tables of a content, कि आप किस तरीके से जो है टेबल की जो हेडिंग है उसको कैसे करेंगे, कस्टमाइजेशन ऑफ टेबल कंटेंट आप किस तरीके से करेंगे, ये आपको पता होना चाहिए। सिंपल से स्टेप्स हैं, आपको ज़्यादा बड़े क्वेश्चंस नहीं देखने को मिलेंगे, सिंपल सिंपल से बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। Then फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट हमारे पास में आती है ना, वो आती है सेकंड यूनिट है, जिससे कि हमारे एमसीक्यू क्वेश्चन भी आएंगे, जो कि है इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट। तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट के अंदर सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि using what if scenario and using what if tool, दोनों आपको पता होना चाहिए कि what if जो सिनेरियो है उसको कहां पर यूज में लेते हैं और what if जो टूल है उसको कैसे यूज करते हैं। ये इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, इसको अभी पढ़ लेना, ठीक है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है हमारे पास में, जो यहां पर मैं आपको बता रहा हूं वो ये है, देखो ये है, यहां पर इससे क्वेश्चन ज्यादा पूछा जाता है कि लिंक डेटा एंड स्प्रेडशीट के आप किस तरीके से किसी भी डेटा को स्प्रेडशीट के साथ में लिंक करेंगे, क्या क्या उसके लिए स्टेप्स रहेंगी वो आपको इसमें लिखना होगा। जैसे कि hyper linking to a sheet, कि linking to external data, linking to a registered source data, कि आप किस तरीके से उसको लिंक करोगे, क्या क्या स्टेप्स उसके लिए रिक्वायर्ड रहते हैं, किस तरीके से आप उसका कोड वगैरह लिखेंगे।
फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है हमारे पास में वो आता है, यहाँ पे मैंने आपको बता ही दिया था, इसमें जो आपको याद रखना है कि आप किस तरीके से शेयर एंड रिव्यू स्प्रेडशीट को आप किस तरीके से ऐड करेंगे, किस तरीके से एडिट करेंगे और किस तरीके से उसका फॉर्मेट करेंगे कमेंट्स का, ठीक है। अब देखो यार ये सब जो चीज़ है ना, इसके अंदर अगर आप कोई भी चीज़ पढ़ रहे हो ना तो उसके अंदर सबसे पहले देख लेना कि आप उसको किस तरीके से क्रिएट कर सकते हो। सेकंड आप उसके अंदर देख लेना कि आप उसको किस तरीके से मॉडिफाई कर सकते हो, क्या क्या स्टेप्स हैं वो आपको पता होना चाहिए। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि create and use macro in spreadsheet, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से आप जो है मैक्रो रीडर को कैसे क्रिएट करोगे, सिंपल मैक्रो रीडर को क्या होता है, इनकी डेफिनेशन वगैरह आपको याद होनी चाहिए। तो देखो इसमें मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आता है कि यूजिंग ए मैक्रो रीडर की आप किस तरीके से मैक्रो रीडर को यूज करेंगे, वो सिंपल मैक्रो आप किस तरीके से बनाने वाले हैं। और फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है आपके पास में वो ये है कि discuss the passing argument areas value, कि आप किस तरीके से जो आर्ग्यूमेंट एरियाज वैल्यू है उनको किस तरीके से आप एक तरीके से बोल सकते हो कि उनको किस तरीके से मैनिपुलेट करेंगे, किस तरीके से आप उसको डिस्कस करेंगे। और फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है हमारे पास में एक्सेसिंग सेल डायरेक्ट की आप अगर एक सेल के ऊपर जाना है तो उसके लिए क्या स्पेसिफिक कमांड है, ये एमसीक्यू क्वेश्चन में क्वेश्चन आ सकता है। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ें याद रखनी है। और इसके ऊपर वाला जो टॉपिक है ना ये वाला कि discuss macros to work like a built in function, कि किस तरीके से जो मैक्रोज हैं वो कैसे वर्क कर सकते हैं बिल्ट इन फंक्शन की तरह। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है हमारे पास में सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट है, इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम DBMS। तो देखो DBMS है ना, इसके अंदर मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें बताऊंगा जो कि आपको ना अच्छे से गांठ बांध लेनी है। तो सबसे पहला जो हमारे इसके अंदर इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है वो है एक तो एडवांटेज ऑफ डेटाबेस की क्या एडवांटेज है, क्या क्या इसके फीचर है। दोनों चीज़ें आपको याद होनी चाहिए कि एडवांटेज क्या है, फीचर क्या है। और फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है आपके पास में वो है कि सिंपल से आपको कोई भी एग्जांपल भी आपको साथ में याद रख लेना है कि कोई भी डेटाबेस आप उसको किस तरीके से क्रिएट करोगे, उसके एग्जाम्पल सभी की याद होनी चाहिए। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है ना यहाँ पर concept and example of primary key, composite key and foreign key, इन सभी के आपको पता होना चाहिए। देखो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें कि प्राइमरी की का आ जाएगा कि what is the example of primary key of the following. Followings में से आपसे पूछ लिया जाएगा कि भैया कौन सा प्राइमरी की का एग्जांपल है, कौन सा कंपोजिट की का एग्जांपल है, या फिर एग्जाम के अंदर ये आ सकता है कि तुम डिफरेंशिएट करो भैया प्राइमरी की को और कंपोजिट की को किस तरीके से डिफरेंशिएट करोगे। तो ये एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। फिर इसके बाद में जो अगला क्वेश्चन है ना, अगला जो टॉपिक है इसका नाम ही इंपॉर्टेंट है, वो है relational database management system RDBMS। भैया जो cbse ने ना इसे ना सीधी इसकी फुल फॉर्म पूछ रखी है एग्जाम के अंदर कि फुल फॉर्म बता दो। अगर बच्चे सिलेबस भी देख करके जाता ना तो उसको फुल फॉर्म तो आते, फुल फॉर्म तो वो टिक करके आता। तो इसीलिए RDBMS को सही ढंग से पूछना क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है हमारे पास में वो ये आता है कि आपको create and edit the table using the wizard and SQL commands. अब देखो ये जितनी भी कमांड्स है ना इनको याद कर लो यार। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कमांड्स वगैरह याद कर लो, क्योंकि देखो सिंपल एमसीक्यू में चार नंबर के एमसीक्यू आएंगे, लेकिन भाई जो इंपॉर्टेंट है ना वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सीधा अगर क्वेश्चन इसी से आ गया ना कमांड के ऊपर आ गया और आप कमांड ही नहीं पढ़ के गए तो हो गया यार फिर काम। तो इसीलिए ना कमांड को थोड़ा ध्यान से पढ़ना है। अब जैसे कि आप सिंपल से इसके अंदर आरडीबीएमएस से रिलेटेड ही है ये कि किस तरीके से इंट्रोडक्शन होता है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट इसमें टॉपिक है कि डेटाबेस ऑब्जेक्ट, जैसे कि टेबल हो गया, क्वेरीज हो गया, फॉर्म हो गया, रिपोर्ट हो गया, इन सब की डेफिनेशन इसमें इंपॉर्टेंट है। फिर इसके बाद में टर्म्स इन डेटाबेस की कौन सी कौन सी टर्म्स है जो कि हमने अभी अभी डिस्कस ही कर लिया। अब इसके बाद में जो नेक्स्ट है ना कि डेटा टाइप्स कितने होते हैं डेटाबेस के अंदर, ये वाला ये वाला भी टॉपिक इसमें इंपॉर्टेंट है कि कितने इसके डेटाबेस इंपॉर्टेंट होते हैं। देन फिर इसके बाद में हम लोग चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर, जो कि है हमारे पास में अब परफॉर्म ऑपरेशन ऑन टेबल, कि हम किस तरीके से जो टेबल है उसके ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो इसमें सबसे पहला जो ऑपरेशन है वो ये है कि आप किस तरीके से इंसर्ट करेंगे डेटा को, सेकंड है कि उसको किस तरीके से एडिट करेंगे और किस तरीके से आपको डिलीट करेंगे। तीन काम आने चाहिए कि किस तरीके से आप उसके अंदर इंसर्ट करेंगे, अब इंसर्ट कर दिया गलती होगी तो उसको किस तरीके से एडिट करोगे, अब एडिट भी कर लिया लेकिन उसको डिलीट करना चाहते हो तो उसको किस तरीके से डिलीट करोगे, ये भी आपको पता होना। देन फिर इसके बाद में एक और इसका लास्ट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बस है जो कि हमारे थर्ड वाले के अंदर है कि create and editing the relationship, जो कि वन टू वन में हो, वन टू मैनी में हो और मैनी टू वन में हो, ये आपको याद होना चाहिए। देन फिर इसके बाद में चलते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। ये थोड़ी बड़ी यूनिट है लेकिन आप इसको अच्छे से याद रखना और इसके बेस्ट नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। अभी मैं बना ही रहा था, थोड़ा टाइम लग रहा है लेकिन आपको अच्छी क्वालिटी देने की मैं कोशिश करूंगा, इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले इसके अंदर हमारे पास में क्या इंपॉर्टेंट है, जो नेक्स्ट हमारे पास में retrieve the data using query, कि आप किस तरीके से रिट्राइव करोगे डेटा को। तो इसमें जो येलो मार्क है ये आपको नहीं पढ़ने ही, ये प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए पढ़ने थे, लेकिन आपको जो पढ़ना है वो पढ़ना है कि डेटाबेस क्वेरी क्या होता है या फिर डिफाइनिंग क्वेरी क्या होता है। सिंपल सी डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन आता है। आप आईटी का पिछले साल का पेपर उठा करके देखना, मैंने सॉल्व करवा रखा है एक सैंपल पेपर के नाम से, तो आप वहां पर जाकर के देखोगे तो देखोगे कि भैया ये तो बड़ा ही सिंपल सा पेपर था। तो बहुत ही ज्यादा सिंपल पेपर आता है आईटी का, सिंपल सा, आप ज्यादा चिंता ना करो। आप इसके अंदर जो आपको याद रखना है तो सबसे पहले एसक्यूएल को याद रख लेना कि स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज क्या होता है, एसक्यूएल क्या होता है। फिर उसके बाद में इंट्रोडक्शन टू डीडीएल, जो कि आपको सिंपल सी जो भी आपको है ना, अगर ऊपर ऊपर से भी पढ़ना, आपने पूरे साल भर पढ़ा ही नहीं की ना, तो ऊपर ऊपर से इन टॉपिक्स की डेफिनेशन तो जरूर से पढ़ के जाना एग्जाम के अंदर, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है हमारे पास में लास्ट में है कि creating forms and report using wizard, कि विजार्ड को यूज करके आप किस तरीके से जो फॉर्म्स है उसको क्रिएट करोगे और उसी के साथ में किस तरीके से रिपोर्ट जनरेट करोगे विजार्ड को लेकर के। तो इसमें जो आपको सबसे ज्यादा से इंपॉर्टेंट याद रखना है ये है कि ऑप्शन टू एंटर और remove the data forms from, ठीक है, मतलब कि फॉर्म्स जो होते हैं उनसे आप किस तरीके से उसको एंटर या फिर रिमूव कर सकते हो डेटा को। फिर उसके बाद मॉडिफाई किस तरीके से कर सकते हो, उसका चेंज लेवल या फिर बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हो, सर्चिंग रिकॉर्ड फॉर्म कैसे आप करोगे। तो ये सारे के सारी जो कमांड्स है ना, इनकी कमांड्स आप है ना एक पेज के ऊपर लिख लो और उसको बार बार रिवाइज करो, उसी से ही आपको याद रहने वाली है। अब इसके बाद में जो नेक्स्ट यूनिट आती है ना हमारी, वो आती है यहाँ पर वेब एप्लीकेशन एंड सिक्योरिटी। तो देखो इस यूनिट को है ना पढ़ना ना पूरी को ही जरूरी है, थोड़ा थोड़ा ऊपर ऊपर से पढ़ लेना, अगर टाइम कम है तो इसको फुल स्पीड में देख लेना, लेकिन इस यूनिट को एक बार सही ढंग से पूरा पढ़ना तो ही आपको समझ में आएगा। अब अगर मैं इस यूनिट के अंदर इंपॉर्टेंट की बात करूं तो वो है यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग द नेटवर्किंग फंडामेंटल। कि आप जो नेटवर्किंग फंडामेंटल है उसको समझो। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पर देता हूं, एग्जाम के अंदर क्या आप सोचोगे कि आपसे एग्जाम के अंदर पूछा जाएगा कि what is the full form of W W W, ठीक है, तीन डब्ल्यू के फुल फॉर्म दे दी और एक नंबर के एमसीक्यू में पूछ लिया कि इसकी फुल फॉर्म क्या है, तो उसमें भी बहुत सारे बच्चे गलत करके आए थे। तो ये जितनी भी टर्म्स यहाँ पर लिखी हुई है ना, जैसे कि यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि नेटवर्क एंड इट्स टाइप, तो ये भी आ सकता है, क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्ट हो गया, पीयर टू पीयर हो गया, पी टू पी आर्किटेक्ट हो गया, फिर इसके बाद में इंटरनेट क्या होता है, वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है, बेनिफिट्स क्या क्या होते हैं नेटवर्किंग के, इंटरनेट क्या होता है, कहाँ पर क्या यूज में आ रहा है, इंटरनेट कैसे यूज में आ रहा है। तो ये जब आप इस चैप्टर को पढ़ोगे ना तो आपको बड़ा ही मजा आने वाला है। तो वही देखो इसके अंदर सारे के सारे Topics को पढ़ना जरूरी है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। और ये जो टॉपिक मैंने बताया ना सेकंड वाला इसमें, वो तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको तो मिस ही नहीं करना। और हम लोग जरूर से आईटी का फुल सिलेबस रिवीजन करेंगे, तो मेक श्योर कि आप उसके लिए सब्सक्राइब करें।